<clears throat> ओके, ठीक है। So good morning everyone, once again we are here to complete our discussion about the mechanics and mechanics का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है जिसके बारे में डिस्कशन हमने स्टार्ट किया था, अब एक्चुअल में डिस्कशन करना है उसके बारे में, that is ROTATIONAL MOTION। इसको रोटेशनल डायनामिक्स ऐसे भी बोला जाता है, ROTATIONAL MOTION या फिर रोटेशनल डायनामिक्स। इसमें हमें पढ़ना क्या है, <clears throat> मोशन आ रहा है मतलब फिर से हमें मोशन को पढ़ना है। अब मोशन को पढ़ना मतलब क्या, ये हम स्टार्ट से जैसे मेजरमेंट एंड वेक्टर खत्म होता है उसके बाद में बहुत सारा मतलब एक दो लेक्चर का टाइम हम सिर्फ इस वर्ड को देते हैं, क्योंकि एक बार ये क्लियर हो गया तो हमारा जो पूरा मैकेनिक्स वाला सेक्शन है उसमें मतलब कंसेप्चुअल जो क्लियरेंस है वो हो जाता है, इसलिए हम मोशन को बहुत बार डिस्कस कर लेते हैं। फिर भी एक बार शॉर्ट में रिवाइज करेंगे कि हम मोशन अलोंग स्ट्रेट लाइन में इसको कंप्लीटली डिस्कस कर चुके हैं कि मोशन का मतलब क्या होता है। मोशन यानी होता है चेंज इन पोजीशन। क्या होता है मोशन मतलब? Change in position of body with respect to space and time. मतलब कंपलसरी बॉडी मोशन परफॉर्म कर रही है, या हम कब कंक्लूड कर सकते हैं, अगर वहाँ पे बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है, अगर बॉडी की वहाँ पे क्या चेंज हो रही है, पोजीशन चेंज हो रही है। और पोजीशन मतलब क्या होता है फिर, it's a point in the space at which body exist at the given instant of time. जिस टाइम की अपन बात कर रहे हैं उस टाइम पे जिस पॉइंट पे बॉडी एग्जिस्ट थी उसको बॉडी की पोजीशन बोला जाता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी आपके घर में बैठे हो, आप लेक्चर देख रहे हो और आपको अगर कोई फोन करके बोल रहा है कि वेयर are you, तो आप उसकी पोजीशन, खुद की पोजीशन वहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, है ना। अर्थ पे, इंडिया में, महाराष्ट्र में, औरंगाबाद में, फिर जो भी घर का एड्रेस है, कौन से रूम में, हॉल में, किचन में है, ठीक है। तो वहाँ पे टिल टेन फिफ्टीन ए एम मतलब लेक्चर होने तक वहाँ मैं यहाँ पे हूँ, ये आपका एक्सप्लेनेशन होगा। मतलब आपने क्या किया, एक मैप पे, एक ग्लोब पे एक पॉइंट लोकेट किया जिसके ऊपर आपकी बॉडी एग्जिस्ट है, मतलब वो आपकी हो गई पोजीशन। तो ये पोजीशन चेंज होनी चाहिए, लेकिन चेंज कैसे होगी, with respect to space and time. अब ये स्पेस एंड टाइम जो है मोशन को पढ़ते टाइम सबसे इंपॉर्टेंट है, एंड इसी स्पेस एंड टाइम को हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस कंसीडर करते हैं, ठीक है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस मतलब किसी ना किसी के साथ रेफर करके उसको फ्रेम ऑफ रेफरेंस बना के उसके साथ कंपेयर करके हमें बॉडी के पोजीशन को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और उसके लिए कॉमन एग्जांपल होता है हमारा कि माउंट एवरेस्ट है, वो मोशन में है या फिर रेस्ट में है। ऐसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो डायरेक्टली आंसर होता है, जिनको आइडिया नहीं है वो बोलते हैं कि माउंट एवरेस्ट है वो तो रेस्ट में है, कुछ भी क्वेश्चन पूछते हैं। लेकिन अकॉर्डिंग टू <coughs> मोशन की डेफिनेशन हम ये कंक्लूड ही नहीं कर सकते कि माउंट एवरेस्ट मोशन में है या फिर रेस्ट में। कब तक? जब तक हम मोशन को कहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं, मतलब फ्रेम ऑफ रेफरेंस कौन है ये डिसाइड नहीं होता है तब तक। मतलब कि हम अगर नेपाल में जाके बैठ गए और फिर माउंट एवरेस्ट को देखने लगे तो फॉर your life time आप जनरेशन टू जनरेशन वहाँ पे बैठेंगे तो भी वो रेस्ट में है। लेकिन एक दिन के लिए मून पे जाएँगे तो मून पे से दिख रहा है कि अर्थ तो रोटेट हो रही है, ट्वेंटी फोर आवर्स में एक रोटेशन कंप्लीट हो रहा है, मतलब वहाँ से जो है माउंट एवरेस्ट हमें मोशन में दिखाई देगा। इसका मतलब माउंट एवरेस्ट रेस्ट में भी है, माउंट एवरेस्ट मोशन में भी है। डिपेंड करता है कि आपने स्पेस एंड टाइम यानी फ्रेम ऑफ रेफरेंस किसको लिया था। तो ये मोशन हम <clears throat> जब पढ़ते हैं तो इसका डिस्कशन हमने स्टार्ट किया था और बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखा था, that was types of motion. Motion के वेरियस टाइप्स हमने डिस्कस किए थे, जिसमें फर्स्ट मोशन होती है टीएम यानी ट्रांसलेशनल मोशन, इसको हम पढ़ चुके हैं। अब ट्रांसलेशनल मोशन में क्या होता है? ऐसी मोशन जिसमें body actually get translated from one position to another position. जिस मोशन में बॉडी का एक्चुअल में एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन पे ट्रांसलेशन होता है, हम उसको देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, उस टाइप के मोशन को बोला जाता है ट्रांसलेशनल मोशन। जैसे कि फॉर एग्जांपल जब ऑफलाइन क्लास हुआ करता था, आप घर से निकल के क्लास पे आते थे, मतलब एक्चुअल में आपकी बॉडी ट्रांसलेट होती थी from your home to class. इसका मतलब वहाँ पे ट्रांसलेशन हो रहा है तो वो ट्रांसलेशनल मोशन थी। एंड इस ट्रांसलेशनल मोशन को डिटेल में स्टडी करने के लिए हमने यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट को देखा था, shortest distance between two position, then यहाँ पे वेलोसिटी को भी देखा था, rate of change of displacement या फिर displacement per unit time, then उसके बाद एक्सेलरेशन को भी इंट्रोड्यूस किया था। क्या था एक्सेलरेशन? मतलब change in velocity per unit time. ये काइनेमेटिक्स वाली टर्म खत्म होने के बाद इनको कोरिलेट करने के लिए हमने काइनेमेटिकल इक्वेशंस भी देखे थे, v equals to u plus a t, v square equals to u square plus two a s, s equals to u t plus half of a t का स्क्वायर। एंड उसके बाद में जब डायनेमिक्स का पार्ट शुरू हुआ था तब हमने देखा था कि किसी भी बॉडी को अगर डिस्प्लेस करना है, किसी भी बॉडी को अगर डिस्प्लेस करना है तो वहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है फोर्स की। जब भी बॉडी के ऊपर फोर्स एक्ट होता है तो वहाँ पे वर्क होता है, एंड वर्क करने के लिए रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी की, एंड वर्क हो रहा है एनर्जी है, मतलब वर्क होने का अगर रेट कंसिडर करेंगे तो वहाँ पे आता है पावर। तो ये सारी टर्म्स को मिला के हमारा मैकेनिक्स बनता है। कौन से कौन से? Displacement, velocity, acceleration, force, work, power, energy, इन सब की कंबाइंड स्टडी मतलब मैकेनिक्स होता है। बस उसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करते थे वो स्टार्ट में जब छोटे थे, ठीक है। अभी रोटेशनल डायनेमिक्स में हमें पूरा उसको कंबाइन पढ़ना है, मतलब काइनेमेटिक्स भी पढ़ना है, काइनेटिक्स भी पढ़ना है, मतलब फोर्स को छोड़ के भी इफेक्ट पढ़ने हैं, फोर्स को कंसिडर करके भी पढ़ने हैं, मतलब कॉजेस ऑफ इफेक्ट भी पढ़ने हैं एंड रिजल्ट्स और इफेक्ट ऑफ मोशन भी पढ़ने हैं, ठीक है। तो वो पूरा पार्ट हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, लेकिन डिस्कस करने के लिए हमें सबसे ज्यादा हेल्प ये टीएम करने वाला है, ट्रांसलेशनल मोशन, क्योंकि हमने इसको बहुत ज्यादा टाइम देके सारी बातें कंसेप्चुअली यहाँ पे क्लियर की थी। तो रोटेशनल मोशन में बस हम क्या करेंगे, कंपेयर करके कि वहां पे ट्रांसलेशन मोशन में कौन सी कंसेप्ट थी, यहाँ पे उसमें क्या चेंज होकर ऑकर हो रहा है, ये हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है, कंपेयर करके। तो कम ऑन फास्ट स्क्रीनशॉट ले लो इसका भी, basic introduction of motion and types of motion. सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। और कुछ? चलो अब कंडीशन क्या है, देखो इस मोशन को हम पढ़ चुके हैं, टीएम। टीएम का मतलब ट्रांसलेशनल मोशन, और यहाँ पे कंपेयर करेंगे रोटेशनल मोशन के साथ। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो पढ़ा था, मैग्नेटिक्स में मैंने कंपेयर करके दिया था, वही बात यहाँ पे होने वाली है कि ट्रांसलेशनल में क्या था, बॉडी ट्रांसलेट हो रही थी, और रोटेशनल में क्या होगा, इसको डिफाइन कर लेते पहले रोटेशनल को, फिर ये बातें मैं यहाँ पे इंट्रोड्यूस करता हूँ, ठीक है। रोटेशनल मोशन, रोटेशनल मोशन। अब रोटेशनल मोशन की जो है वो एक्चुअल में डेफिनेशन इस तरह से है, the motion, the motion of a body in which every particle of the body perform circular motion either with concentric circles और ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल वाली जो कंसेप्ट है वो एप्लीकेबल है for two dimensional bodies, flat bodies, laminar bodies, और <clears throat> their centers lying along axis of rotation. और क्या होता है, उनके जो सेंटर है वो स्ट्रेट लाइन पे होते हैं, जिसको अपन एक्सिस ऑफ रोटेशन बोलते हैं, ठीक है। यानी कि कंडीशन क्या है, देखो कि अगर आपको रिंग या फिर डिस्क इस तरह की बॉडी दी है और ये अगर रोटेट कर रही है, तो ये रिंग के ऊपर मैं यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे भी अगर पॉइंट लूंगा, हर एक पॉइंट का जो सेंटर है वो सर्कल, ये रिंग जो है, ये डिस्क जो है उसके सेंटर के साथ कोइंसाइड होगा। <clears throat> लेकिन इसको रिप्लेस करके अगर मैं इस तरह का स्पीयर कंसीडर करूंगा, ये स्पीयर यहाँ, अगर मैं यहाँ पे स्फीयर कंसीडर करूँगा और ये स्फीयर का एक्स ऑफ रोटेशन है जिसके अबाउट ये बॉडी रोटेट होती है, तो अगर मैंने पॉइंट ए यहाँ पे लिया, बी यहाँ पे लिया, सी यहाँ पे लिया, तो ए का सेंटर यहाँ पे होगा, बी का सेंटर यहाँ पे होगा, सी का सेंटर यहाँ पे होगा। मतलब थ्री डायमेंशनल बॉडी की केस में सेंटर एक पॉइंट पे नहीं होगा, वो कहाँ पे होगा, अलोंग एक्सिस ऑफ रोटेशन। ठीक है, इस तरह की मोशन को रोटेशनल मोशन बोला जाता है। ध्यान से देखो क्या है रोटेशनल मोशन मतलब, ठीक है, द मोशन इन विच क्या हो रहा है, हर एक पार्टिकल जो है बॉडी का it is performing circular motion. लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन है, क्या कंडीशन है कि बेसिकली <clears throat> ये मोशन ऑफ द बॉडी जिसमें हर एक पार्टिकल, अगर बॉडी टू डायमेंशनल है तो क्या करता है, सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता है जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल बनाएगी टू डायमेंशनल मोशन में। एंड वहाँ पे अगर थ्री डायमेंशनल मोशन है तो क्या होगा, सबके centre lying along axis of rotation रहेंगे। ठीक है, बस इतना डिफरेंस है। चलो इसकी डेफिनेशन लिखने के बाद हम एक्चुअल में यहाँ पे जो कंपैरिजन था between translational motion and rotational motion उसको स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, देखो ये ट्रांसलेशनल मोशन एंड यहाँ पे है rotational motion. One by one आगे ये कंसेप्ट हम डिटेल में पढ़ेंगे। बस ट्रांसलेशन में उसमें क्या बोलते थे, क्या थी और रोटेशन में कैसे कन्वर्ट होगी वो हमें देखना है। तो यहाँ पे फर्स्ट कंसेप्ट लेके आते हैं ट्रांसलेशनल मोशन की, जहाँ पे हम देखते हैं कि बॉडी क्या करती है, एक्चुअली ट्रांसलेट होती है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि जो बॉडी है वो ट्रांसलेट नहीं होती, बॉडी रेस्ट में होती है। दोनों में डिफरेंस देख लो, बॉडी रोटेट होती है। अभी यहाँ पे ऊपर फैन है, अभी स्विच ऑफ है, मैं उसका स्विच ऑन भी करूँगा तो क्या होगा, फैन के ऊपर के सारे पार्टिकल है वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल से सर्कुलर मोशन परफॉर्म करेंगे, लेकिन पूरा फैन जो है वो रेस्ट में रहेगा, वो अपनी पोजीशन चेंज नहीं करेगा। पूरा फैन जो है वो रेस्ट में रहेगा, वो अपनी पोजीशन चेंज नहीं करेगा। मतलब ट्रांसलेशन में बॉडी एक पॉइंट से निकल के दूसरे पॉइंट पे जाती है, लेकिन रोटेशनल मोशन में बॉडी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे नहीं जाती है, अपने पोजीशन के अबाउट मूव होती है। मतलब प्रैक्टिकली पूरी बॉडी जिस पॉइंट पे थी उसी पॉइंट पे, मतलब वो रेस्ट में, लेकिन रेस्ट में रह के भी ये मोशन परफॉर्म कर रही है, स्पेशल केस है जिसमें बॉडी के ऊपर के सारे पार्टिकल जो है वो सर्कुलर मोशन परफॉर्म करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे मोशन स्टडी कर रहे हैं तो सबसे पहले क्या होगा, मोशन स्टडी करने के लिए बॉडी का डिस्प्लेसमेंट होगा। तो डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या था, हमें मालूम है कि basically shortest distance between two position था, इनिशियल एंड फाइनल। लेकिन यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो है बॉडी रेस्ट में होने की वजह से हम वैसे डायरेक्ट कैलकुलेट ही नहीं कर सकते, क्योंकि बॉडी के ऊपर के पार्टिकल जो है वो सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे सर्कुलर मोशन की कंसेप्ट लेके आते हैं। तो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट था that is replaced by angular displacement, और ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो है इसका नोटेशन हम यूज करेंगे थीटा, ये डिस्प्लेसमेंट के लिए था एक्स।
जैसे यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का चेंज होने का रेट, यानी हम उसको वेलोसिटी कंसीडर करते थे, denoted by v, given by v is equals to x by t. उसी तरह से ये रोटेशनल मोशन में क्या होने वाला है, ये velocity replaced by angular velocity आने वाली है। सिर्फ वेलोसिटी की जगह पे एंगुलर वेलोसिटी आएगी एंड फॉर्मूला तो वही होगा, यहाँ पे x बाई टी था, यहाँ पे x को रिप्लेस करके थीटा आएगा एंड बस यहाँ पे, अ, नोटेशन भी जो है v था, यहाँ पे ओमेगा आएगा, ठीक है। उसके बाद में <clears throat> वेलोसिटी भी चेंज होती थी, वेलोसिटी के चेंज होने के रेट को हम एक्सेलरेशन बोलते थे एंड ये एक्सेलरेशन का फॉर्मूला था a equals to dv by dt, change in velocity with respect to time. यहाँ पे भी सेम पार्ट होगा, एक्सेलरेशन तो होगा लेकिन कौन सा होगा, एंगुलर एक्सेलरेशन होगा एंड ये एंगुलर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होगा alpha is equals to d omega by d t. अब ये बेसिक काइनेमेटिक्स के टर्म्स का कंपैरिजन हो गया, ठीक है। इसके बाद में थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट पढ़ते हैं, मैं इसको स्टार मार्क करता हूँ कि किसी भी मोशन को अगर परफॉर्म होना है तो वहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है फोर्स की। फोर्स के बिना बॉडी का डिस्प्लेसमेंट हो ही नहीं सकता। मतलब for any type of translational motion a force must act on the body so that body will get displace from one position to another position. और उस केस में ये जो फोर्स है it is given by F is equals to M into A, where M is the mass, A is the acceleration, ठीक है। तो फोर्स बनेगा एम इंटू ए। उसी तरह से बॉडी को अगर रोटेट करना है तो रोटेट करने के लिए फोर्स अप्लाई करके बॉडी रोटेट नहीं होती है, उसके लिए हमें अप्लाई करना पड़ता है टॉर्क। और ये टॉर्क का इन जनरल फॉर्मूला होता है tau is equals to F into R, force into displacement. लेकिन इस टाइप के मोशन में हमें फॉर्मूला रिक्वायर्ड है, वो होता है आई इंटू अल्फा। <clears throat> अभी आई का मतलब क्या होता है, वो टॉपिक की सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है जिसके ऊपर मैं लगे आने वाला हूँ, that is M I, and alpha मतलब एंगुलर एक्सेलरेशन, एम आई का मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। तो ये सारी टर्म्स को हम वन डी में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इनको टू डी में सर्कुलर मोशन में पढ़ा है, रोटेशनल में फिर से इनको यूज करना है। मतलब रोटेशनल मोशन ये टॉपिक ऐसा है कि यहाँ पे कुछ खास नया पढ़ना ही नहीं ज्यादा, टॉपिक का कंटेंट कुछ भी नहीं है, लेकिन इसको पढ़ने के लिए वन डी टू डी में जो कंसेप्ट पढ़ी है वो हमें अच्छे से प्रिपेयर करके यहाँ पे यूटिलाइज करनी पड़ती है, ठीक है। चलो ये कंपैरिजन देख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देन हम आगे की जो टर्म्स है उनको कंपेयर करने के लिए, अ, कंपेयर करना स्टार्ट कर देते हैं। चलो हो गया। तो यहाँ पे कंपैरिजन चल रहा था between translational motion and rotational motion, जिसमें हमने बेसिक काइनेमेटिक्स के टर्म को कंपेयर करके फोर्स एंड टॉर्क को इंट्रोड्यूस किया था।
अब सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के ऊपर आते हैं कि बेसिकली जो है ट्रांसलेशनल मोशन में बॉडी के चेंज इन स्टेट को अपोज करने वाली जो टेंडेंसी है उसको अपन इनर्शिया बोलते हैं। इनर्शिया मतलब क्या होता है? इनर्शिया एक टेंडेंसी है जिसका काम है अपोज करना। किसको अपोज करना? बॉडी के चेंज इन स्टेट को। मतलब बॉडी रेस्ट में है और रेस्ट में से बॉडी अगर मोशन में सेट हो रही है, या फिर बॉडी मोशन में है और उसको मोशन में से रेस्ट में लेके आना है, या फिर मोशन की स्पीड और बढ़ानी है, दोनों भी केस में बॉडी एक्सेलरेट होती है, तो उस एक्सेलरेटेड मोशन को अपोज करने वाली जो बॉडी की टेंडेंसी है वो इनर्शिया है। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे इस चाक को यहाँ से टेबल पे ऊपर रख, रखना है, मतलब डिस्प्लेस करना है, एंड इसकी जगह पे मुझे अगर 20 केजी की चेयर दी है उसको एक पॉइंट से उठा के दूसरे पॉइंट के ऊपर रखना है, तो बेसिकली क्या हो रहा है कि जो फोर्स मुझे अप्लाई करना पड़ेगा, जो वर्क मुझे अप्लाई करना पड़ेगा, जो एनर्जी मेरी यूटिलाइज होगी वो बढ़ रही है। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? उस चेयर का मास। यानी कि मास क्या करता है? अपोज करता है। मतलब किसी भी बॉडी को डिस्प्लेस हम करते हैं तो उस डिस्प्लेस करते, करने की प्रोसेस में हमें फोर्स अप्लाई करना पड़ता है for only one reason. Force apply करना पड़ता है उसका एक ही रीजन है, only to overcome inertia of the body. Body का इनर्शिया ओवरकम करने के लिए हम क्या करते हैं, वहाँ पे बॉडी के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करते हैं। और ये इनर्शिया का काम होता है बॉडी के स्टेट चेंज इन स्टेट को अपोज करना। वैसे यहाँ पे रोटेशनल मोशन में जो है, मतलब ये इनर्शिया जो है, it is represented by mass of the body in case of translational motion. Same way in case of rotational motion, ये जो टेंडेंसी ऑफ इनर्शिया होती है, it is represented by moment of inertia. ये कौन रिप्रेजेंट करता है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया। और ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया मतलब क्या होता है? रोटेट हो रही है बॉडी तो थोड़ा सा बॉडी का फिजिकल स्ट्रक्चर कंसिडर किया जाता है, जिसको हम आई से डिनोट करते हैं। एंड कैलकुलेट करने के लिए हमें फॉर्मूला है I equals to one to N M I R I का स्क्वायर। अगर सिस्टम ऑफ पार्टिकल, बहुत सारे पार्टिकल डिफरेंट पोजीशन पे दिए बॉडी में, तो सारे पार्टिकल का mass and axis of rotation से उनका परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर, ये बनता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। या फिर बॉडी अगर पूरी कंबाइंडली कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन है, एक ही बॉडी है, तो उस केस में हम समेशन को रिप्लेस करते हैं इंटीग्रेशन से, और ये बनता है आर स्क्वायर डी एम, ये होता है moment of inertia. Same way <clears throat> यहाँ पे मास था, वहाँ पे आई आ गया, इतना चेंज हो रहा है। यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी होती है, और काइनेटिक एनर्जी होती है half of M V square. Rotational motion में भी काइनेटिक एनर्जी है, लेकिन यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी में क्या होगा, मास था, यहाँ पे मास रिप्लेस्ड बाय आई होगा।
ठीक है, यहाँ पे v linear velocity थी, रिप्लेस करके एंगुलर वेलोसिटी होगी, मतलब पीछे जो कंपैरिजन किया है अब उसी को यूटिलाइज कर रहे हैं, नया कुछ भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में ट्रांसलेशनल मोशन में लीनियर मोमेंटम था, ट्रांसलेशनल मोशन में लीनियर मोमेंटम था, और ये लीनियर मोमेंटम था P is equals to mass into velocity. यहाँ पे भी ये रोटेशनल मोशन में कौन होगा, लीनियर मोमेंटम की जगह पे यहाँ पे होगा एंगुलर मोमेंटम, क्योंकि यहाँ पे एंगुलर मोशन हम कंसीडर करते हैं, और ये एंगुलर मोमेंटम का नोटेशन होगा L, और ये एंगुलर मोमेंटम का जो फॉर्मूला होगा that will be L is equals to I into omega होगा। देखो बोर्ड पे कुछ भी नया इंट्रोड्यूस नहीं किया है, जो पहले हो चुका है उसी को मैंने बस ट्रांसलेशनल एंड रोटेशन के कंपैरिजन के फॉर्म में एक्सप्लेन किया है, ठीक है। No new part is explain on the board. Clear है? चलो क्लियर है, ओके। अब यहाँ पे देखो, ये जो लास्ट कंसेप्ट यहाँ पे मैंने देखी है, लिखी है, एक काइनेटिक एनर्जी एंड दूसरा मोमेंटम का पार्ट, इनका रिलेशन मैं प्रूव करने वाला हूँ, ठीक है। तो अब ये बहुत बार हुआ है तो सबको मालूम भी है, फिर से प्रूव करेंगे क्योंकि उतना इंपॉर्टेंट भी है। ट्रांसलेशनल मोशन में जो रिलेशन होता है, relation between angle, sorry, linear momentum and kinetic energy, वो इस तरह से होगा। देखो काइनेटिक एनर्जी होती है half of M into V square, यहाँ पे मैं मास अपॉन मास से इनको मल्टीप्लाई करूंगा तो ये काइनेटिक एनर्जी बनेगी one by two into M square V square, but M into V को अपन पी बोलते हैं, तो एनर्जी हो गई P square upon two M, यानी कि पी इक्वल्स टू हो गया square root of twice of M E. ये होता है expression for linear momentum and kinetic energy का रिलेशन। इसी तरह का रिलेशन हम प्रूव कर सकते हैं रोटेशनल मोशन में, और उस रिलेशन को क्या बोला जाएगा, relation between angular momentum and rotational kinetic energy. अब देखो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी कितनी थी, काइनेटिक एनर्जी इन रोटेशन थी हाफ ऑफ आई ओमेगा का स्क्वायर, वहां पे मास अपॉन मास ने मल्टीप्लाई किया था, यहाँ पे मास रिप्लेस बाय आई है तो आई अपॉन आई से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन बन गया I square omega square upon twice of I, but I into omega को हमने अभी अभी एल बोला था एंगुलर मोमेंटम, यानी कि काइनेटिक एनर्जी बनती है L square upon twice of I, यानी कि मुझे एल इक्वल्स टू मिलेगा root of two I E, root of two I E, ठीक है। ये हो गया very important relation of the topic, that is relation between angular momentum and kinetic energy in rotational motion, ठीक है। चलो लिख लो इसको, कॉमन फास्ट, क्लियर है क्या?
Is that clear? Okay. तो यहाँ पे ट्रांसलेशनल मोशन में law of conservation of linear momentum हुआ करता था। Law of conservation of linear momentum जो एक्सप्लेन करता था कि इफ फोर्स अगर जीरो है, कौन सा force, external force acting on the body अगर जीरो है तो उस केस में P initial is equals to P final, यानी कि M one V one is equals to M two V two होता है ट्रांसलेशनल मोशन में। यही बात अगर ROTATIONAL MOTION में देखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा law of conservation of angular momentum. और जैसे ट्रांसलेशनल मोशन में फोर्स जीरो था, वैसे यहाँ पे ROTATIONAL MOTION है तो यहाँ पे external torque acting on the body will be zero. और अगर external torque acting on the body अगर जीरो है तो इसका मतलब ये होगा कि L one L initial must be equal to L two मतलब फाइनल, यानी कि ये बनेगा I one omega one equals to I two omega two, ठीक है। ये बनता है कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। तो ये हो गया सारा comparison between translational motion and ROTATIONAL MOTION। इसमें ऑलमोस्ट 80% ऑफ द टॉपिक का जो सिलेबस है वो कवर हो गया है। बस आपको यहाँ पे कुछ अलग सोचना नहीं है। जब बॉडी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ट्रांसलेट होती थी, वही कंसेप्ट यहाँ पे एप्लीकेबल है, लेकिन बॉडी अब ट्रांसलेट नहीं हो रही है, मतलब मोशन को देखने का एस्पेक्ट हमारा चेंज हो रहा है, इसलिए हमें मोशन को पढ़ने का तरीका है वो भी थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। कैसे चेंज करेंगे? जो टर्म ट्रांसलेशन मतलब लीनियर में थी उसको एंगुलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, बाकी पूरा पार्ट जो है इट विल बी सिमिलर, ठीक है। तो वन बाय वन कंसेप्चुअली अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं अबाउट रोटेशनल डायनेमिक्स। चलो, so one by one discussion start करेंगे। तो सबसे पहले टॉपिक की कंसेप्ट आती है, that is moment of inertia. Moment of inertia, moment of inertia सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। रोटेशनल के ऊपर जो भी क्वेश्चन आएगा, दो आएँगे या फिर तीन आएँगे, हर एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमें इसका साथ लेना ही पड़ेगा, ठीक है, इसलिए इसको समझना ही पड़ेगा। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया मतलब है क्या? एकदम सिंपल कंसेप्ट है, एकदम सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड देखो कि जो काम ट्रांसलेशनल मोशन में मास करता था, क्या करता था मास? अपोज करना। किसको अपोज करना?
बॉडी के स्टेट के चेंज होने को अपोज करना। वही काम रोटेशनल मोशन में ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया करेगा। मतलब जो बॉडी घूम नहीं रही है उसको घुमाने के लिए हमें टॉर्क अप्लाई करना पड़ता है, और टॉर्क के, आ, टॉर्क अप्लाई इसलिए करना पड़ता है क्योंकि ये जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो बॉडी के रोटेशनल मोशन को अपोज करता है। एंड अगर कोई बॉडी पहले से मोशन में है, रोटेशनल मोशन में है, उसको अगर रोकना है, रेस्ट में लेके आना है, तो भी हमें फिर से टॉर्क अप्लाई करना पड़ता है। मतलब ये टॉर्क जो है ये जरूरी है, क्यों? Only to overcome moment of inertia. समझ में आ रहा है? जैसे फोर्स रिक्वायर्ड है ओनली टू ओवरकम इनर्शिया जो मास प्रोवाइड करता है, वैसे torque is required only to overcome moment of inertia. मतलब ये इनर्शिया ही है, बस ट्रांसलेशनल मोशन में जिसको मास बोलते हैं वही रोटेशनल मोशन में आके मोमेंट ऑफ इनर्शिया बन रहा है, खत्म। ठीक है, अब इसको डिफाइन करते हैं, कैसे होती है डेफिनेशन इसकी। सबसे पहले इट्स ए टेंडेंसी, क्या है वो एक्सप्लेन करते हैं। It's a tendency which opposes the rotational motion of the body. अब उसको पूरा स्टेटमेंट पे ऐसे भी लिख सकते हैं, opposes the change in state, इधर स्टेट ऑफ रेस्ट और स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन, लेकिन ब्रैकेट में rotational motion of the body is called as moment of inertia. वो मालूम है, इसलिए मैं शॉर्ट में बस लिख रहा हूं कि बॉडी रेस्ट में थी और उसको रोटेशन में सेट करने जा रहे हैं, तो जो अपोज होगा उसको मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोला जाता है। ठीक है, and is defined as product of या फिर sum of product of mass of each particle and square of perpendicular distance from axis of rotation. ठीक है, क्या है मोमेंट ऑफ इनर्शिया मतलब? सिंपली देखो, आपको इस तरह से एक बॉडी दी है, कोई भी रैंडम शेप की दी है, और इसमें से ये एक्सिस ऑफ रोटेशन पास हो रहा है, और आपको बोला है यहाँ पे एम वन पार्टिकल है जिसका perpendicular distance M R one है, यहाँ पे दूसरा पार्टिकल है एम टू जिसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस are to है। तो ये बॉडी का कंबाइंड जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जितने सारे पार्टिकल है उनका एम आर स्क्वायर करना पड़ेगा। जितने सारे पार्टिकल्स दिए आपको उनका एम आर स्क्वायर करना पड़ेगा। एम आर स्क्वायर करना पड़ेगा मतलब क्या करना पड़ेगा, समेशन लेना पड़ेगा mass of each particle and square of its perpendicular distance from axis of rotation. यानी कि फॉर्मूला बनेगा summation of I equals to one to N M I R I का स्क्वायर। हर एक पार्टिकल, जैसे यहाँ पे दो ही पार्टिकल थे तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा M one R one square plus M two R two square. अगर तीन पार्टिकल होते तो M one R one square plus M two R two square plus M three R three square. अगर चार होते तो पांच होते तो एन होते, तो ये बढ़ता ही जाता है, इसलिए हम सबको कंबाइनली यहाँ पे लेके रखते हैं।
और इसकी मत, इसकी मीनिंग क्या होती है, मतलब क्या होता है कि आई को पहले वन लेने का प्लस, फिर टू लेने का प्लस, फिर थ्री लेने का प्लस, कहाँ तक, एन नंबर तक, जितने नंबर दिए जा रहे हैं उतने नंबर तक। और यहाँ से मुझे अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एसआई यूनिट चाहिए तो क्या मिलेगा SI unit, mass into distance का स्क्वायर है, यानी केजी मीटर का स्क्वायर। तो डायमेंशंस क्या बनेंगे, एम टू है, मीटर का स्क्वायर है मतलब एल टू, केजी है मतलब एक बार, एक बार मास है मतलब एम वन टी जीरो। ये बन गया L two M one T zero dimensions किसके लिए, फॉर मोमेंट ऑफ इनर्शिया। है ये टेंसर क्वांटिटी, लेकिन हम उसको टॉपिक में टेन प्लस टू में उसको स्केलर कंसिडर करेंगे, ठीक है। टेंसर मतलब ऐसी क्वांटिटी जिसमें डायरेक्शन चेंज होने से मैग्नीट्यूड बदलता है, लेकिन उनको अपन पढ़ते नहीं, यूज करते नहीं है, इसलिए हम इसको एज ए स्केलर ट्रीट करने वाले हैं। तो ये हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया। चलो बोर्ड पे देखो, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, लेकिन उतनी सिंपल है। सिंपल क्या क्यों है, क्योंकि हमें मास मालूम था, तो जो काम मास का है वही काम यहाँ पे कौन कर रहा है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कर रहा है। हो गया। चलो तो अब ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो हो गया, अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला भी हो गया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एसआई यूनिट भी हो गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है देखो कि ये जो फॉर्मूला है ये एप्लीकेबल है ओनली if अगर डिफरेंट पॉइंट पे डिफरेंट पार्टिकल्स प्लेस किए तो। जैसे हम सेंटर ऑफ मास में पढ़ते थे पहले, for system of particle, discrete system of particle, मतलब अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग मासेस प्लेस किए तो उसके लिए फॉर्मूला था x coordinate of centre of mass is given by y coordinate of centre of mass is given by. लेकिन अगर पूरी बॉडी अगर एक दी है, होमोजीनियस दी है, तो उसके लिए हमारे पास एक्स एंड वाई निकालना नहीं था, डायरेक्ट फॉर्मूला था। उसके लिए कंडीशन हमने देखी थी, सेंटर ऑफ मास के दोनों लेक्चर देख लो। कंडीशन क्या रखी थी कि अगर body symmetrical about X axis तो उसका सेंटर ऑफ मास होगा along X axis, if body symmetrical about Y axis then उसका सेंटर ऑफ मास होगा along Y axis, If body is symmetrical about both axes, then its center of mass will coincide with the origin, that is point of intersection of the x and y axis. उसी तरह से रेडीमेड फॉर्मूले हमें होमोजीनियस बॉडी के लिए मिलेंगे, लेकिन अभी का जो फॉर्मूला देखा है हमने ये एप्लीकेबल होगा कि अगर डिफरेंट पॉइंट पे डिफरेंट पार्टिकल सिचुएटेड है तो। फॉर एग्जांपल आपको बोला है कि एक पार्टिकल है जिसका मास है टेन केजी, दूसरा पार्टिकल है जिसका मास है फाइव केजी, तीसरा पार्टिकल है जिसका मास है ट्वेंटी केजी, और ये इन दोनों का सेपरेशन दिया है टू मीटर, इन दोनों का सेपरेशन दिया है फोर मीटर, और आपको बोला गया है कि जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो पास हो रहा है ये 5 केजी वाले मास से। तो इस सिस्टम का मुझे क्या चाहिए? मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए। कैसे फाइंड करेंगे? जिनको आ गया समझ में वो सॉल्व करने को शुरू हो जाओ, जिनको कंफ्यूजन है वो बोर्ड पे ध्यान देंगे। सबसे पहले मेरे पास पहला मास है M1, कितना है? 5 केजी, और ये M1 का जो एक्स ऑफ रोटेशन से डिस्टेंस है वो जीरो है क्योंकि ऑलरेडी एक्स ऑफ रोटेशन पे है। दूसरा मास है मेरे पास M2, that is 20 KG. अब ये 20 केजी वाले मास का एक्स ऑफ रोटेशन से डिस्टेंस 4 मीटर है, यानी R2 कितना है? 4 मीटर है। तीसरा मास है मेरे पास M3, that is 10 KG. अब इसका perpendicular distance from axis of rotation है R3, that is 2 metre. इस तरह से मासेस एंड उनके डिस्टेंस मुझे मिल गए। अब इनका यूज करके मुझे क्या करना है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है। तो सिंपली क्या होगा, जितने मासेस है into square of their perpendicular distances, तो मैं M1 R1 square करूंगा, मतलब ये जीरो आ गया। फिर मैं M2 R2 square करूंगा, M2 मतलब 20, R2 कितना है 4, 4 स्क्वायर 16 प्लस M3 मतलब 10, 2 का स्क्वायर 4 हो गया। यहाँ पे कुछ डिवाइड विवाइड नहीं करते जैसे हम सेंटर ऑफ मास में करते थे। अब इसको फिर से सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या होगा, 20 इंटू सिक्सटीन मतलब 320 प्लस 10 इंटू 4 मतलब 40, तो 320 प्लस 40 मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया 360 केजी मीटर का स्क्वायर। ये हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ठीक है, किसके किसके आंसर करेक्ट है? हम्म, सर्वेश, आकांक्षा, मन्मथ, वेरी गुड। अब अगर आपको सेम कंडीशन दी है, चलो स्क्रीनशॉट ले लो इसका जिनका आंसर नहीं आया था। सेम कंडीशन दी है और आपको सेम कंडीशन में बोला है कि अब एक्सिस ऑफ रोटेशन चेंज हो गया, यहां से एक्सिस ऑफ रोटेशन को निकाल लिया, अब एक्सिस ऑफ रोटेशन यहां पे आ गया 10 केजी में से, और इसके अबाउट बॉडी रोटेट होने लगी, सिस्टम रोटेट होने लगी, then calculate the moment of inertia. Will it be same और different? If same then okay, if different then find and tell me the answer. चलो फिर से वही बातें होगी। अब M1 कौन है? 10 केजी, और ये 10 केजी मास अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन के ऊपर है तो उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस 0 है। M2 कौन है? M2 है 5 केजी, तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा? 2 मीटर। M3 कितना है? 20 केजी, इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा? 6 मीटर।
अब इनकी वैल्यूज अगर पुट करेंगे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया फिर से एम वन आर वन का स्क्वायर तो जीरो हो गया, plus M two R two का स्क्वायर मतलब five into two square four, तो ये बना five into four, plus M three R three का स्क्वायर मतलब ट्वेंटी इंटू सिक्स स्क्वायर, तो ये ट्वेंटी इंटू सिक्स स्क्वायर बनेगा thirty six, five into four twenty, plus ये बना सेवन ट्वेंटी, यानी कि आ रहा है सेवन फोर्टी के जी मीटर का square. Moment of inertia. Sneha seven forty, Shubham seven forty, not three forty, Shubham कर करेक्ट है। संस्कृति वेरी गुड बेटा, डिवीजन सीखने के लिए आपको अलग से लेक्चर लगाना पड़ेगा, क्लास लगाना पड़ेगा। आकांक्षा रॉन्ग, सर्वेश करेक्ट है, शुभम कर करेक्ट, स्नेहा रॉन्ग, संस्कृति तो कई आंसर्स है, ठीक है चलो। अगर ये एक्सिस ऑफ रोटेशन चेंज हो गया तो इस तरह से मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज होता है। एंड इस एग्जांपल से हम कंक्लूड कर सकते हैं, क्या कंक्लूड कर सकते हैं, देखो यहाँ पे लिखता हूं मैं, moment of inertia increases if, moment of inertia increase होगा, बढ़ेगा, if mass is situated away from axis of rotation. लेकिन कौन सा मास? हेवी मास जो ज्यादा है वो अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन से दूर है तो इसका मतलब वहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है, वाइस वर्सा, इसका कॉन्वर्स स्टेटमेंट एप्लीकेबल होगा। फिर से ऐसे तीन पार्टिकल आपको दिए हैं, ये आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल बोला है, twenty K G, ten K G and ten K G. Side length दी है इसकी टू मीटर और बोला गया है कि एक्सिस ऑफ रोटेशन अगर यहाँ से पास हो रहा है तो find moment of inertia of the system. System का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा? चलो कम ऑन फास्ट करो आप, चलो सॉल्व करो, कम ऑन फास्ट। जिनको आता है वो करो, जिनको प्रॉब्लम है बोर्ड पे ध्यान दो। सबसे पहले मुझे एम वन पहला मास मिला, कितना है ट्वेंटी केजी, लेकिन ये ट्वेंटी केजी एक्सिस ऑफ रोटेशन के ऊपर है, मतलब इसका डिस्टेंस जीरो होगा। अब ये दूसरा मास है M two, that is ten KG. अब ये टेन केजी वाला मास जो है एक्सिस ऑफ रोटेशन से, अगर यहाँ पे इक्विलेटरल ट्रायंगल लेते हो तो मिड पॉइंट होते हैं, दिख नहीं रहे लेकिन होते हैं, ये भी वन मीटर होगा, ये भी वन मीटर होगा, मतलब टेन केजी का डिस्टेंस कितना हो गया वन। एम थ्री कितना है, ये भी टेन केजी है, तो इसका भी डिस्टेंस कितना हो गया, ये भी वन हो गया। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला क्या होता है, M one R one square यानी zero, M two R two square यानी ten, M three R three square यानी टेन, टेन प्लस टेन यानी ये बन गया ट्वेंटी के जी मीटर का square. This will be the moment of inertia of the system.
ट्वेंटी ट्वेंटी मनमत कस काय करेक्ट आन्सर यायला लागले मन? सर्वेश काही सांगतो. वेरी गुड मनमत करेक्ट है. चलो, जिनका नहीं आया था स्क्रीनशॉट ले लो, फिर बाद में देखो इसको. अगर आपको इस तरह की सिस्टम दी है, क्या ये एक स्क्वायर है और बोला है कि स्क्वायर की साइड लेंथ है टू मीटर एंड हर एक पॉइंट पे मास प्लेस किया है, यहाँ पे भी M M M and M, इस मास की वैल्यू है टेन के जी और एक्स ऑफ रोटेशन बोला है आपको, जैसे कि अगर ये ए बी सी डी है तो ये बी डी को parallel axis of rotation A में से पास हो रहा है, मतलब ये एक्स ऑफ रोटेशन है. तो find moment of inertia of the system, इस तरह का क्वेश्चन है. क्या है क्वेश्चन कि एक स्क्वायर है ए बी सी डी और उस स्क्वायर पे चारों वर्टेक्स पे इक्वल मास प्लेस की है टेन के जी और इसकी साइड लेंथ है टू मीटर. अगर एक्स ऑफ रोटेशन ये बी डी वाले डायगोनल को पैरेलल जा रहा है ए में से, तो moment of inertia of the system कितना होगा? ये क्वेश्चन अब आप सॉल्व करेंगे. I will wait for your answer, come on fast, सबको आना चाहिए. अब देखो, सबसे पहले मुझे परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करने पड़ेंगे. तो ए के ऊपर जो मास है पहला वाला वो कितना है टेन के जी, तो उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो होगा, इसलिए मैंने आर वन जीरो लिखा है. अब दूसरा वाला मास मतलब बी के ऊपर है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए तो मुझे इस डिस्टेंस को निकालना पड़ेगा, इस डिस्टेंस को निकालना पड़ेगा, इस डिस्टेंस को निकालना पड़ेगा. अब मैं इस डिस्टेंस को are to, इसको आर थ्री एंड इसको आर फोर बोलता हूं. डायग्राम में अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि आर थ्री मतलब कौन है, आर थ्री मतलब है डायगोनल स्क्वायर का. अब स्क्वायर के डायगोनल की लेंथ कितनी होती है, root two times side length होती है. नहीं मालूम है तो हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर लेते हैं यहाँ पे. ये कितना है टू है, ये कितना है टू है, ये मालूम नहीं, इसको एक्स बोलते हैं. पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, x square equals to two square plus two square, यानी x square equals to two times of two square. Root लेंगे तो x equals to root two times of two metre, ये वैल्यू मिल गई, यानी कि एम वन आर वन हो गया. एम टू कितना है, ये भी टेन है, सारे टेन ही है. Are to मतलब मैंने यहाँ पे इसको are to बोला है, लेकिन ये एक्स की वैल्यू मतलब ये आर थ्री की वैल्यू है. अब ये are to इसके एग्जैक्ट हाफ है, तो इसको अगर मैं टू से डिवाइड करूंगा तो मुझे are to root two मिलेगा. अब ये एम थ्री अगर फिर से टेन के जी है तो I will get here R three is equals to two root two.
And at the end M four भी है यहाँ पे, कितना है टेन के जी, तो ये आर फोर जो है वो are to के इक्वल है, मतलब कितना है रूट टू है। तो मुझे चारों मासेस एंड उनके परपेंडिकुलर डिस्टेंस मिल गए। अब हमारा usual formula moment of inertia का, जिसमें हमें क्या करना है, I is equals to M one R one square यानी zero, M two R two square, root two का square two, two into ten मतलब twenty, plus ten into two root two का स्क्वायर कर रहे हैं। अब टू रूट टू का स्क्वायर मतलब four into two eight, eight into ten मतलब eighty, plus root two into मतलब टू इंटू टेन मतलब फिर से ट्वेंटी, तो ये आई आ गया वन ट्वेंटी के जी मीटर का square. This will be the moment of inertia of the system. देखो बोर्ड पे one by one. Akanksha correct है, शुभम का रॉन्ग, भक्ति चुकल। चलो चलो ले लिए स्क्रीनशॉट इसका, वेरी गुड। अब ये एप्लीकेबल था अगर सिस्टम ऑफ पार्टिकल दी है, लेकिन अगर पार्टिकल की सिस्टम को छोड़ के अगर आपको बोला है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करो, लेकिन एक पूरी बॉडी होगी, पूरी बॉडी मतलब जैसे डिस्क होगी, रिंग होगी, स्फीयर होगा, रेक्टेंगुलर प्लेट होगी, स्क्वायर प्लेट होगी, ऐसे बॉडी को हम बोलते हैं कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास या फिर होमोजेनियस बॉडी। तो इस तरह की बॉडी अगर दी है एंड वहां पे अगर हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करना है, तो जैसे हम सेंटर ऑफ मास के लिए देखते थे डायरेक्ट फॉर्मूले, यहाँ पे भी सेम केस होगी, लेकिन उसके लिए हमें और एक कंसेप्ट को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा और उसको बोला जाता है as a radius of gyration. क्या बोला जाता है? Radius of gyration. अब ये रेडियस ऑफ गायरेशन जो है इसका नोटेशन है के। अब क्या होती है रेडियस ऑफ गायरेशन, देखो इसके लिए एकदम सिंपल एग्जांपल मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं कि ऐसी बॉडी है, ये एक्स ऑफ रोटेशन है और इस बॉडी के ऊपर ऐसे एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स आपको दिए जा रहे हैं। इस बॉडी के ऊपर एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स आपको दिए जा रहे हैं और ये पार्टिकल्स दिए जा रहे हैं, तो इस केस में इस बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया मुझे अगर कैलकुलेट करना है तो उसके लिए फॉर्मूला मैं क्या यूज करूंगा, I equals to one to N M I R I का स्क्वायर, ये फॉर्मूला मुझे यूज करना पड़ेगा। लेकिन अगर सेम कंडीशन है, मतलब बॉडी सेम है लेकिन कंडीशन ऐसी हो गई कि बॉडी का पूरा मास एक पॉइंट पे है जिसको अपन सेंटर ऑफ मास बोलते हैं, और इस पॉइंट का इस एक्स ऑफ रोटेशन से डिस्टेंस अगर के है तो यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला क्या मिलेगा, एम के स्क्वायर मिलेगा। कंपेयर करो दोनों फॉर्मूले में, इसको अगर मैं I one बोलता हूं, इसको अगर मैं आई टू बोलता हूं, एंड अगर दोनों के कंपैरिजन में I one and I two अगर सेम है तो इस डिस्टेंस को के को बोला जाएगा रेडियस ऑफ गायरेशन।
ध्यान से देखो एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल अगर समझ में आ गया, फॉर्मूला समझ में आ गया, तो रेडियस ऑफ गायरेशन की डेफिनेशन भी हो जाएगी और वो क्लियर भी हो जाएगा। तो रेडियस ऑफ गायरेशन मतलब है क्या? रेडियस ऑफ गायरेशन के लिए कंडीशन की ये होगी कि पूरे बॉडी का मास एक पॉइंट पे फोकस पे सिचुएटेड है, कॉन्सेंट्रेटेड है, ऐसे कंडीशन आनी चाहिए जो हम सेंटर ऑफ मास पे एज्यूम करते थे। उसके लिए क्या है कि ऐसे अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग मासेस लेके नहीं चलेंगे, यहाँ पे एक ही बॉडी चाहिए जिसको हम होमोजीनियस बॉडी बोलते हैं, या फिर जिसमें कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास होगा, मतलब पूरे बॉडी का मास हमें एक ही कंसीडर करना पड़ेगा, उसके लिए एक कंसेप्ट एप्लीकेबल है। और अगर वैसी सिचुएशन है तो रेडियस ऑफ गायरेशन मतलब क्या है? It's a perpendicular distance from the point at which whole mass of the body is supposed to be concentrated from axis of rotation. कितना सिंपल है देखो, ठीक है। सेम डायग्राम के ऊपर से मैं इसको डिफाइन कर रहा हूं। क्या होगा definition? Radius of gyration is defined as perpendicular distance of the point, perpendicular distance of the point <clears throat> at which, at which whole mass of the body is supposed to be, actual में नहीं होता है, supposed to be concentrated. उसको बोला जा रहा है रेडियस ऑफ गायरेशन। अब ये फॉर्मूले से मैं इसको अगर थोड़ा मॉडिफाई करूंगा तो यहाँ पे मैं आगे लिख सकता हूं कि it is denoted by K and इसका फॉर्मूला होगा K equals to square root of I by M. इसका एसआई यूनिट डिस्टेंस से मतलब मीटर, एंड ये जो है बेसिकली स्केलर क्वांटिटी है, यूनिट अगर मीटर है तो डायमेंशन एल वन होगा, बाकी सारे जीरो। ये बन गई आपकी रेडियस ऑफ गायरेशन, ठीक है। तो now onward जो भी डिस्कशन होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करने के लिए, उसमें हर बार हम क्या करेंगे, इस रेडियस ऑफ गायरेशन की कंसेप्ट को यूज करेंगे। हो गया, चलो ठीक है। तो रेडियस ऑफ गायरेशन का यूज करके अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो फॉर्मूला क्या है, I is equals to M K square. क्या है formula? I is equals to M K square. So moment of inertia is given by I is equals to M into K square, where M is the mass of the body, K is the radius of gyration of the body. मतलब ये फॉर्मूले से हम निकालेंगे, लेकिन K क्या होगा इसके लिए आपको याद रखना है कि now onward जो भी डिस्कशन होगा वो फिक्स शेप के बॉडी से रिलेटेड होगा, जिसमें एक तो आपको रिंग दी जाएगी, नहीं तो डिस्कशन डिस्क के अबाउट होगा, नहीं तो डिस्कशन होलो स्फीयर के अबाउट होगा, नहीं तो डिस्कशन सॉलिड स्फीयर के अबाउट होगा, नहीं तो डिस्कशन रॉड के अबाउट होगा, ठीक है। इनको छोड़ के बाकी जो बॉडीज है इरेगुलर शेप की, उससे related moment of inertia, radius of gyration का डिस्कशन हम करते ही नहीं है, ठीक है। तो मैक्सिमम जितने भी एप्लीकेशंस आएँगे उनमें हमें बस इतने बॉडी से रिलेटेड डिस्कस करना है, इसलिए यहाँ पे जो टेबल बन रहा है ये टेबल के ऊपर आगे का पूरा टॉपिक डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये सारे बॉडीज के लिए हमने पहले से के को एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन करके रखा है, तो के की वैल्यू हमें मालूम है, एंड अगर के मालूम है तो हम I is equals to M K square करके इनकी वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं। ये के है एंड ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, तो रिंग के लिए ये के जो है ये होता है equals to R, where R is the radius of gyration. Are का मतलब क्या होता है? रेडियस ऑफ गायरेशन। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो रिंग के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला मिलेगा M R square, where M का मतलब मास, आर का मतलब रेडियस। सेम वे अगर डिस्क है तो डिस्क के लिए रेडियस ऑफ गायरेशन होती है आर बाय रूट टू। क्या होता है? K equals to R by root two. और ये अगर आर बाय रूट टू है तो वहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा M R square by two. कितना बनेगा? M R square by two. अगर आपको होलोस्फीयर दिया है, होलोस्फीयर, तो होलोस्फीयर के लिए के होता है root of two by three times of R. तो यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा two by three into M R square. अगर आपको सॉलिड स्फीयर दिया है तो सॉलिड स्फीयर के लिए के होता है square root of two by five times of R. यहाँ पे पुट करेंगे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा two by five times of M R square. अगर आपको रॉड दिया है तो रॉड के लिए के होता है L by root of twelve. तो यहां से मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा M L square by twelve, ठीक है। एंड ये सारे फॉर्मूले एप्लीकेबल है कब? If body is rotating about their natural axis. जो उनका नेचुरल एक्सिस है, मतलब जैसे रिंग डिस्क के लिए perpendicular to the plane and passing through centre, hollow sphere solid sphere के लिए अलोंग डायमीटर, रॉड के लिए passing through centre and perpendicular to the length of rod, उसी एक्सिस के लिए ये बातें एप्लीकेबल है। अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन चेंज हो गया तो उसके according moment of inertia change करना पड़ता है। उसके लिए हमारे पास थ्योरम से एक parallel axis theorem, perpendicular axis theorem, ठीक है, उनके ऊपर हम आने वाले। उससे पहले जो रिंग की केस होती है वही केस, वही केस हॉलो सिलेंडर के लिए होती है, इसलिए मैंने अलग से इसको लिखा नहीं है। जो रिंग के साथ होगा वही हॉलो सिलेंडर के साथ में होगा, एंड जो डिस्क के साथ होगा वही सॉलिड सिलेंडर के साथ में होगा, अगर एक्सिस नेचुरल है तो। लेकिन अगर नेचुरल एक्सिस नहीं है तो क्या होगा, ये मैं इंट्रोड्यूस करने वाला हूं, उससे पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो।
ये टेबल बहुत काम का है, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इसी टेबल में जो वैल्यू आ रही थी उनको यूज करके सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। अगर आपको होलो सिलेंडर दिया है, लेकिन ये सिलेंडर अगर इस तरह से है और ये अगर इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ मतलब रोटेशन परफॉर्म कर रहा है, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है I is equals to M R square, क्योंकि ये रिंग पे रिंग रिंग पे रिंग रख के हो रहा था, इसलिए रिंग का इसका केस सेम बनेगा। लेकिन अगर उसी सिलेंडर को ऐसे अड़वा हॉरिजॉन्टल रख देंगे एंड अब ये इस एक्सिस के अबाउट रोटेट करेगा, इसको बोला जाता है ट्रांसवर्स एक्सिस। ये नेचुरल एक्सिस है या फिर खुद का एक्सिस है। तो इस एक्सिस के अबाउट अगर ये, अ, सिलेंडर रोटेट हो रहा है तो उसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M L square by twelve plus M R square by two. And इसकी जगह पे अगर आपको सॉलिड सिलेंडर दिया जा रहा है, in case of solid cylinder, तो ये अगर सॉलिड सिलेंडर ऐसे नेचुरल एक्सिस होता तो वो M R square by two आता, लेकिन अगर ये ट्रांसवर्स एक्सिस अगर दिया है तो यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए हमें M L square by twelve में plus M R square by four add करना पड़ता है, इतना ही चेंज है, ठीक है। चलो, so this is all about moment of inertia and radius of gyration, ठीक है। एंड ये था बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ टॉपिक। तो अब के बाद जो भी।